मूर्खों की सबसे बड़ी निशानी कि खुद कुछ नहीं बदलते और एक्सपेक्ट करते हैं कि कुछ बदलेगा। जिंदगी की सबसे बड़ी सीख कि जब तक आप कुछ नहीं बदलोगे तब तक कुछ नहीं बदलेगा। तो अगर आप चाहते हो कि कुछ बदले तो पहले आपको खुद को बदलना होगा। और मजे की बात यह है कि हर इंसान चाहता है कि उसके हालात बदले। कोई इंसान नहीं चाहता कि उसे किसी भी चीज़ में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े। कोई इंसान नहीं चाहता कि उसे 10-10 रुपए के लिए किचकिच करना पड़े। हर इंसान चाहता है कि अगर कोई भी चीज़ उसे पसंद आ जाए तो वो उसे उसी वक्त खरीद पाए। कोई भी इंसान छोटे घर में नहीं रहना चाहता जो शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाए। कोई इंसान नहीं चाहता कि उसे गरीबी में रहना पड़े। हर इंसान अपने हालातों को बदलना चाहता है। तो फिर क्यों लोग खुद को नहीं बदलते? क्योंकि या तो अपने कंफर्ट जोन में अटके रहते हैं, जिसकी वजह से वो कुछ शुरू नहीं करते, और अगर शुरू भी कर देते हैं तो वो डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, या फिर अगर उनके सामने कोई बड़ी परेशानी आती है तो वो रुक जाते हैं। एक शार्क अगर तैरना बंद कर दे और अगर वो रुक जाए तो उसकी वहीं पर मौत हो जाती है। इंसानों में भी यही होता है, बस फर्क इतना सा होता है कि इंसान मरते नहीं और जिंदा लाश बनकर रहते हैं। तो अगर आपकी भी ग्रोथ रुक गई है, आप भी रुक गए हो जिंदगी में, तो समझो आप भी जिंदा लाश हो। और जिस तरह हर इंसान चाहता है कि उसके हालात बदले, उसी तरह हर इंसान चाहता है कि उसे दर्द ना मिले। लेकिन जिंदगी के खेल में दर्द तो सहना पड़ेगा। मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ ईगल का। ईगल जब 40 साल का हो जाता है तो उसके जो नाखून होते हैं जिनसे वो शिकार करता है वो टेढ़े हो जाते हैं। उसकी जो चोंच होती है वो भी मुड़ जाती है। उसके पंख भारी होने के कारण सीने से चिपक जाते हैं, जिसकी वजह से उसे उड़ने में मुश्किल होती है। अब उसके पास में दो ऑप्शन है कि या तो वो 40 की उम्र में ही मर जाए, या फिर 150 दिनों की एक बहुत ही टफ, एक पेनफुल, एक दर्दनाक प्रोसेस से गुजरे। वो प्रोसेस जिसमें ईगल को अपनी चोंच को चट्टान पर ठोक ठोक कर तोड़ना होता है, और तब तक जब तक कि उसकी चोंच निकल नहीं जाती। और फिर वो इंतजार करता है नई चोंच आने का, और जब उसकी नई चोंच आती है तो वो अपनी नई चोंच से अपने पंखों को निकाल देता है। इसी तरह वो अपने पैर के नाखूनों को भी निकाल देता है, जिससे कि नए नाखून आ सके और उसे शिकार को पकड़ने में आसानी हो। और 5 महीने लग जाते हैं इस पूरी प्रोसेस में, और उसके बाद ईगल फिर से आसमान की ऊंचाइयों को छूता है। और यही दर्दनाक 5 महीने उसे ज़िंदगी के 30 साल और प्रदान करते हैं, और ईगल अपनी ज़िंदगी में 70 साल जीता है। कभी कभी हमें लाइफ में आगे बढ़ने के लिए अपनी पुरानी आदतें, अपना कंफर्ट जोन, अपनी पुरानी मेमोरीज को छोड़ना होता है, और एक बहुत बड़ा मुकाम हासिल करने के लिए लाइफ में कभी कभी दर्दनाक प्रोसेस से भी गुजरना होता है। और कई सारे लोग इसी दर्दनाक प्रोसेस से गुजरते भी हैं और एक ऊंचा मुकाम भी हासिल करते हैं। क्यों? क्योंकि वो सच में अपने हालातों को बदलना चाहते हैं, वो सच में अपनी ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हैं। और जब कोई इंसान अपनी ज़िंदगी में सच में कुछ बड़ा करना चाहता है तब बड़ी से बड़ी मुश्किल भी उसका बाल भी बांका नहीं कर सकती, क्योंकि उसमें ताकत आ जाती है उन मुश्किलों से लड़ने की। ये यूनिवर्स भी उसकी मदद करता है ऐसे में। और इतिहास में ऐसे ऐसे योद्धा हुए हैं जिन्हें ज़िंदगी के मैदान में इतनी मार पड़ी, इतनी मार पड़ी जिसकी कोई लिमिट नहीं, जो बुरे से बुरे हालातों से निकलकर कहाँ से कहाँ पहुँच गए। तो तुम क्यों नहीं कर सकते? बस तुम्हें भी दर्द सहना पड़ेगा, और अगर तुम तैयार हो दर्द सहने के लिए तो तुम भी कर सकते हो।